नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर श्याम के जायसवाल है। मैं सीनियर consultant neurophysician KEM Sunshine Begumpet में हूँ। मैं यहाँ रोज़ सोमवार से शनिवार तक सुबह 10 से 4 बजे तक रहता हूँ। तो दोस्तों, आज मैं आपको पार्किंसन डिजीज़ के बारे में बताना चाहता हूँ कि ये पार्किंसन डिजीज़ क्या है। ये बहुत ही कॉमन बीमारी है जो हम लोग अपने फैमिली मेम्बर्स के सोसाइटी में हम लोग मिस कर देते हैं और उसके वजह से पेशेंट्स की जो लाइफ होते हैं वो बहुत ही ये होता है। तो ये चीज़ जो है पार्किंसंस जो है, इसमें आप ऐसे बहुत सारे लोगों को देखेंगे अपने सोसाइटी में जहाँ पे लोग जो होते हैं बहुत स्लो हो जाते हैं। स्लो मतलब बहुत धीरे चलना चलना चलने लगते हैं, बहुत धीरे बात करने लगते हैं, उनका बॉडी पूरा बेंट हो जाता है, कभी-कभी गिर भी जाते हैं, उनके हाथ में कंपन होती है, ट्रेमर होता है, हाथ कम हाथ हिलती है। तो ये चीज़ देखिए कि ये जो ऐसे ऐसे आपने लोगों को देखा होगा जो इसमें पार्किंसन के सिम्टम्स होते हैं। तो ये पार्किंसन जो सिम्टम होते हैं उसका रीजन्स क्या है, ऐसे आपने देखे होंगे कैसे पार्किंसन होते हैं। उसके रीजन्स जो हैं कुछ जेनेटिक होते हैं, हेरिडिटरी जो फैमिली में आते हैं वो बहुत ही कम रहते हैं, जो काफ़ी ये जेनेटिक डिजीज होता है जिसमें ब्रेन में एक जीन्स की वजह से होता है। लेकिन मेन क्या होता है पार्किंसंस में, जैसे ब्रेन में एक केमिकल होता है, जैसे किसी को शुगर की बीमारी हो जाती है तो शुगर की बीमारी में क्या होता है कि लोगों के शरीर में इंसुलिन का बनना कम हो जाता है, तो उसके वजह से क्या होता है कि शुगर बढ़ जाता है। तो उसके लिए हम लोग क्या होता है कुछ टैबलेट देने पड़ते हैं इंसुलिन बढ़ाने के लिए। कभी-कभी टैबलेट से काम नहीं होता तो इंसुलिन बाहर से भी देना पड़ता है शुगर कंट्रोल के लिए। तो उसी तरह पार्किंसंस में क्या होता है, ब्रेन में जो एक केमिकल है, ब्रेन के नसों में केमिकल है, वो केमिकल का नाम है डोपामीन। वो डोपामीन की कमी की वजह से ये बीमारी होती है, बॉडी स्लो होने लगता है, क्योंकि हमारे पूरे शरीर का कंट्रोल जो है ब्रेन से होता है। तो उसके लिए डोपामीन जो टैबलेट्स होता है वो देना पड़ता है। वो टैबलेट का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। तो जितना जल्दी उसके डिफरेंट डिफरेंट स्टेज होते हैं, अर्ली स्टेज होते हैं, और जितना जल्दी उसको ट्रीटमेंट दिया उसका रिकवरी भी अच्छा चांस होता है। तो इसमें जो है, जो इसके साथ साथ जो है धीरे चलना, धीरे बात करना, इसके साथ साथ स्मेल कम होना, कभी-कभी मेमोरी भी जाने लगती है उनके, लेकिन वो लेट स्टेज में होता है। कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम होता है, पेशाब का प्रॉब्लम हो सकता है, ये सब चीज़ होने लगता है। तो कैसे इस लोगों को हेल्प कर सकते हैं हम लोग, तो उनके लिए बराबर रेगुलर टाइम पे दवाई देना वो बहुत ज़रूरी है। सेकेंड जो है, बाथरूम में जो है वो रबड़ मैट होना चाहिए, रबड़ मैट, क्योंकि कभी-कभी स्लिप होके गिर सकते हैं, और हैंडल होना चाहिए, वो चीज़ बहुत ज़रूरी है। और खाना खाते समय भी उनका स्पेशल स्पून्स होता है, उससे खाना खाना चाहिए। ये पार्किंसंस प्रॉब्लम के लिए जो है, जो तरह तरह की ट्रीटमेंट्स हैं, जो मेन ट्रीटमेंट जो है मैं बताया आपको मेडिसिन है, लेकिन उसके अलावा एक स्पेशल ट्रीटमेंट होता है, इसको कहते हैं DBS, डीप ब्रेन स्टिमुलेशन। तो डीबीएस कैसे होता है, जैसे कभी-कभी हार्ट का सुना कि हार्ट में पेसमेकर डाला, किसी को हार्ट की प्रॉब्लम है उसमें पेसमेकर डाला होता है, तो वो कब डालते हैं, जब हार्ट का बीट सही नहीं होता उसके लिए पेसमेकर डालते हैं। तो ये डीबीएस भी कैसा है, ये एक ब्रेन का एक सर्जरी है, बहुत ही, अम, बहुत बड़ा सर्जरी नहीं होता है, लेकिन थोड़ा सा बहुत स्किलफुल सर्जरी है। इसमें छोटे होल डाल के ब्रेन के अंदर पेसमेकर डालना होता है, छोटे इलेक्ट्रोड डाल के पेसमेकर डालना होता है। वो पेसमेकर से क्या होता है कि ब्रेन की जो नसें हैं तो उसको स्टिमुलेट करते हैं, इससे डोपामिन इंक्रीज होता है। डीबीएस करने से पेशेंट के सिम्टम्स जो हैं तो बहुत से कंट्रोल होते हैं, दवाएं की भी ज़रूरत कम होती है, इससे कम साइड इफेक्ट हो। तो ये डीबीएस के बारे में बहुत ज़रूरी हम लोग को जानना ज़रूरी है। अब कुछ जो है इसके बारे में जो है अंधविश्वास है उसका समझना ज़रूरी है कि पार्किंसन जो है ये कंटेजियस बीमारी नहीं कि किसी को पार्किंसन है तो मुझे पार्किंसन का ऐसा नहीं है। पार्किंसन थोड़े से फैमिली मेम्बर्स में होता है, वो ज़रूरी है। जो पार्किंसन जो है हमेशा बूढ़े लोग में होता है ऐसा नहीं है। पार्किंसन 40 साल 50 साल की उम्र में भी चालू हो सकता है। जो होता है उससे मूवमेंट्स जो बॉडी के मूवमेंट्स अफेक्ट होते हैं, लेकिन मैं जैसे बताया कॉन्स्टिपेशन, यूरिन का प्रॉब्लम भी हो सकता है। इसमें पार्किंसन पेशेंट गिरते बहुत हैं, गिरते हैं लेकिन अर्ली स्टेज में नहीं, लेट स्टेज में गिरना चालू होता है, अर्ली स्टेज में गिरना नहीं होता है। ये कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम नहीं है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो है सर्जरी से क्योर हो सकता है, ओनली डीबीएस से जो है इसका सिम्टम कंट्रोल हो सकता है और काफ़ी क्योरेबल हो सकता है। और जैसे बताया कि ये जो है अगर एक पेशेंट को पार्किंसन हो गया तो इसको उसके बच्चों को होगा, ये ऐसा ज़रूरी नहीं है, बहुत ही कम परसेंटेज लोगों को ऐसा होता है। तो जब भी आप ऐसे किसी फैमिली मेम्बर्स को ऐसा देखें जो बहुत स्लो हो गए हैं, स्लो चलते हैं, स्लो बात करते हैं, हाथ में कंपन होती है, तो वो पार्किंसन के सिम्टम ऐसे झुक के चलते हैं तो वो पार्किंसन के सिम्टम हो सकते हैं। उसको पार्किंसन स्पेशलिस्ट, जो मैं यहाँ पे तेरह चौदह साल से प्रैक्टिस करता हूँ पार्किंसंस के लिए, और मैं डीबीएस में भी मैं प्लान करता हूँ जिससे पेशेंट के सिम्टम्स काफ़ी हद तक कंट्रोल होते हैं और सही मेडिसिन से सही स्टेज पे इसको ट्रीटमेंट करने से। और इसके बाद फिजियोथेरेपी स्पेशल एक्सरसाइज होते हैं, वो एक्सरसाइज करने से काफ़ी हद तक वो एक्सरसाइज जो है काफ़ी, ये जो एक्सरसाइज है स्पेशल एक्सरसाइज होते हैं, मैं आपको टीम को बोलूँगा आपको शेयर करने के लिए, वो एक्सरसाइज करने से पार्किंसन के काफ़ी सिम्टम्स जो कंट्रोल होते हैं। धन्यवाद मित्रों।